वेलकम, आओ आओ समझ कर जाओ, ना समझ आए तो कमेंट में बताओ, यूं ही नहीं solution box का लाओ, आओ आंसर आपको बताओ। एक एक explanation के साथ फोर्थ स्टैंडर्ड का history का Lecture no 4 के साथ शुरुआत। इससे पहले के वीडियो में हमने फर्स्ट सेकंड थर्ड लेसन का पूरा जान लिया था, लेसन बाय लेसन explanation. चलिए इसी के साथ करते हैं चौथे लेसन की शुरुआत। इसके पहले का लेसन का हम कर लेते हैं पहले रिवीजन इन शॉर्ट। शॉर्ट में रिवीजन, जिसकी वजह से हमें जो पढ़े पिछले टाइम वो हमें याद आए। इससे पहले हमने पढ़ा शिवाजी महाराज जन्म के पूर्व का महाराष्ट्र। ये चीज़ वापस बोल रहा हूँ कि शिवाजी मीन्स कि जब महाराष्ट्र जब शुरू में था तो महाराष्ट्र पर हम इमेजिन कर सकते हैं कि दो लोगों का कब्जा था, एक आदिल शाह और एक निजाम शाह। महाराष्ट्र दो हिस्सों में बटा हुआ था। बाद में जाकर शिवाजी महाराज ने इसको एक किया, उन्होंने हिंदवी स्वराज की स्थापना करने का निर्णय लिया। स्वराज मतलब अपना राज्य, जो कि अपना, जहाँ हम जो मन किया वो, मतलब जो मन किया वो कुछ भी नहीं, मतलब इंडिपेंडेंटली रह सके, किसी पे डिपेंड ना रहना, आज़ादी से रह सके, हमें बोलने का अधिकार हो, हमें हम हम कुछ भी कर सके इतना हमें अधिकार हो, हम खा सके अपने मर्जी, हम रह सके अपनी मर्जी से, इतना हमें अधिकार हो। इससे पहले के वीडियो में हमने पहले लेसन में वो जान लिया था। दूसरे लेसन में जाना था कि शिवाजी महाराज के हिंदू स्वराज की स्थापना करने का जो निर्णय था उसमें किस तरीके से संतों ने लोगों के मन में भक्ति भाव जगाकर उनकी मदद की। उसके बाद हमने जाना मराठा सरदार भोसले का पराक्रमी घराना, मीन की जो शिवाजी महाराज से रिलेटेड जो उनका घराना था उसके बारे में जाना जाना, जिसमें हमने पढ़ा कि सबसे ऊपर जो कि शिवा, आप, आप आपके मन में आया कि शिवाजी महाराज कौन है, तो हमने जाना कि शिवाजी महाराज एक बहुत बड़े महान इंसान थे। तो कहीं ना कहीं वो किस घराने से रिलेटेड रखते थे ये भी मन में विचार आएगा ये कौन थे आखिर शिवाजी महाराज, उन्होंने क्या किया, वो कौन से घराने के थे, उनके माँ का नाम क्या है, उनके पिता का नाम क्या है, उनके दादा का नाम क्या है, उनकी दादी का नाम क्या है। इसे बहुत सारे मन में विचार आना शुरू होते हैं। आपके भी मन में कहीं ना कहीं ये विचार जरूर आ रहे होंगे कि शिवाजी महाराज कौन है, शिवाजी का नाम शिवाजी ही क्यों रखा गया, शिवाजी महाराज का जन्म कहाँ हुआ, शिवाजी महाराज का के जैसा नेक कैसे हम बन सकते हैं, ये सब मन में विचार आएंगे, उनसे हम क्या सीख सकते हैं। तो फिलहाल हम इस चौथे लेसन में सीखेंगे कि शिवाजी महाराज का जन्म का कहाँ हुआ, शिवाजी महाराज का नाम शिवाजी ही क्यों रखा गया, कुछ और नहीं क्यों नहीं रखा गया, और इतने महान क्या क्यों थे। और इससे पहले के लेसन में हमने सीखा था कि शिवाजी महाराज का जो घर रिलेशनशिप था वो कैसा था कि वो जो सबसे उनके बुजुर्ग, हम उनके सबसे पूर्वज बाबाजी राजे से शुरू करते हैं कि उनके जो बाबाजी राजे थे उनके दो बेटे थे, मौलाजी राजे और विठोजी राजे। मौलाजी राजे के दो, एक मौलाजी राजे की पत्नी थी उमाबाई, उनके दो लड़के थे शाहजी राजे और शरीफ जी राजे। शाहजी राजे की पत्नी जीजाबाई और जीजाबाई के लड़के कौन, शिवाजी महाराज। शिवाजी महाराज की माता का नाम जीजाबाई, पिताजी का नाम शाहजी राजे। तो चलिए चौथे लेसन का इसी के साथ आर्ट्स, कॉमर्स, ड्राइंग सबका इस्तेमाल करते हुए आगे बढ़ते हैं हम शिवाजी महाराज का बचपन। शिवाजी महाराज का जन्म हुआ तो वो कितने नेकी भाव कहाँ हुआ उनका जन्म।
तो एक एक के साथ इस किले के बारे में जाने जाएंगे कि यहाँ क्या हुआ, किसका पिक्चर ही क्यों दिया, क्या पिक्चर देने के पीछे भी कुछ ना कुछ महान कार्य है तभी ना दिया। इस पिक्चर में आप देख सकते हैं इसका नाम क्या है, शिवनेरी किला। ये शिवाजी महाराज का क्या हुआ, जन्म हुआ। ये आपको कहीं पुणे में कहीं मिल जाएगा, ये आज भी एक किला है, आप जाकर उधर देख सकते हैं। चलिए एक एक पैराग्राफ के साथ शुरू करते हैं, आगे बढ़ते जाते हैं। उससे पहले अगर आपने इससे पहले का मैं वीडियो नहीं देखा तो उसका लिंक मैं ऊपर दे दूंगा, उधर से आप जाके तीसरा लेसन देख सकते हैं और समझ सकते हैं। फिलहाल हम आज चौथा लेसन शुरू करते हैं, जिसमें जिस लेसन का नाम है शिवाजी महाराज का बचपन। अच्छा ना लगे तो डिसलाइक करें, नहीं तो लाइक और सब्सक्राइब करें। शिवाजी महाराज का जन्म, शिवाजी महाराज का जन्म कहाँ हुआ? तो सबसे पहले आपके मन में भी क्वेश्चन उठेगा कि शिवाजी महाराज कौन है, उसका जवाब हमने दिया क्योंकि कहीं ना कहीं बहुत महान इंसान है जो हमें गुलामी से हमें आज़ाद करवाने के पीछे लगे हुए थे। जब हम महाराष्ट्र के गुला-, महाराष्ट्र वाले हम सब जब गुलाम थे शाहजी राजा और निजाम शाह के, कहीं ना कहीं मुगलों के, तो उन्होंने हमें आज़ाद करवाया। किससे? मुगलों से। तो कौन थे शिवाजी महाराज, ये मन में आपके सवाल आया तो इसका आंसर मिला क्योंकि वो बहुत महान था, हमें आज़ाद करवाया उन्होंने, किस तरीके से करवाया वो हम आगे जानेंगे। इनकी स्टोरी बहुत मोरलिटी मतलब कि बहुत कुछ सिखाने वाली है, बहुत कुछ किस तरीके से उन्होंने आगे बढ़ा, ये सब सीखेंगे। इसी साथ फटाफट शुरू करते हैं कि शिवाजी महाराज का जन्म कहाँ हुआ। उन दिनों चारों ओर अराजकता फैली थी, मीन्स कि कहीं ना कहीं उस समय बहुत सारे मुसीबत था, लोग एक दूसरे पे पीड़ा, लोगों को पीड़ा देते थे, उनके साथ बुरा व्यवहार करते थे जो उधर के राजा हुआ करते थे। उत्तर भारत, आप ऐसा अगर गलती से कुछ गलत सा ड्राइंग, अगर कुछ ड्राइंग में प्रॉब्लम हो जाए तो कोई नहीं, सॉरी। हमारा भारत कहीं ना कहीं कुछ इस तरीके का है। इधर आपको मिल सकता है गुजरात, इधर मिलेगा महाराष्ट्र, इधर मिलेगा उत्तर प्रदेश, इधर मिलेगा बांग्लादेश, मीन्स कि इधर मिलेगा, और इधर मिलेगा कोलकाता, इधर जम्मू कश्मीर। इस तरीके से हमारा देश है। तो उत्तर भारत मतलब कि इधर का एरिया, ऐसा इस, इस इधर ये ऊपर वाला हिस्सा है, ये पूरा उत्तर भारत। तो उत्तर भारत के मुगल शासक शाहजहाँ, यहाँ पे किसका राज था? शाहजहाँ का। इधर पे आपको ताजमहल, ताजमहल किसने बनाया? शाहजहाँ ने बनवाया था। वो इधर ही उत्तर भारत में ही कहाँ है? शाहजहाँ का ताजमहल है। शाहजहाँ ने, शाहजहाँ ने दक्षिण को जीतने के लिए, दक्षिण उत्तर मीन्स की दक्षिण की साइड, दक्षिण मतलब जब उत्तर का हिस्सा उनका था तो उन्होंने कहा नीचे का हिस्सा कब्जा करने की कोशिश, जीतने की तैयारी में लग गए थे। तो फिर से उन चारों ओर अराजकता थी। उत्तर भारत में मुगल शासक शाहजहाँ ने दक्षिण को जीतने के लिए विशाल सेना भेजी। मतलब जो शाहजहाँ था उन्होंने खूब सारी सेना को अपने इस साइड भेजा, मीन्स कि ये ऐसा समझ लीजिए गोल, सॉरी ये गोल। तो उन्होंने क्या भेजा कि इधर से अपनी सेना भेजी, जाओ लड़ो। और ये जो ये हिस्सा तो उनका पहले से था, उन्होंने बोला जाओ इधर का भी हिस्सा कब्जा करो। तो इस तरीके से उन्होंने अपने लोगों को उधर भेजा कि उधर जाके उन्होंने क्या कर सके, कब्जा कर सके।
तो आगे की तरफ चलते हैं कि पूरे सहा पूरे शाहजी राजे की जागीर, मीन्स कि पूरे शाहजी राजे की जागीर थी, जो पूरे का हिस्सा था। पूरे मतलब बोला जाए तो मैं एक बार आपको वापस एक बार वो उसी चित्र पे लेके चलता हूँ। पूरे मतलब आप ऐसे देख सकते हैं, ऐसे कुछ था हमारा ड्राइंग, सॉरी आपको समझाने के लिए सिर्फ ऐसा, नहीं तो हमारा देश इससे बहुत लाख गुना अच्छा है। चलिए एक बार और ड्राइंग बना देता हूँ आपके लिए सिर्फ कुछ इस तरीके से। हाँ तो देखिए इस तरीके, तो यहाँ शाहजी राजे का हक था। अब इधर उसने जीतने के लिए भेजा, और जो इधर महाराष्ट्र मीन्स कि कहीं इधर महाराष्ट्र, तो इधर जो है ये हिस्सा है, इधर कहाँ है पुणे है, क्या है पुणे। तो जो पुणे था वो शाहजी राजे का था। बीजापुर के आदिल शाह ने उसे ध्वस्त कर दिया, मीन्स कि जो शाहजी राजे थे उनको कहीं ना कहीं हरा दिया। शाहजी राजे अनेक कठिनाई से घिर गए थे। यहाँ एक तरफ कुआँ तो एक तरफ खाई, मीन्स कि जब ये उत्तर के साइड से इस साइड आ रहा था तो इधर, इतने हिस्से पे हमला कर रहा था। एक तरफ इधर इधर कौन था आदिल शाह, वो भी इधर हमला कर रहा था। क्योंकि जो निजा, निजा पहले दो हिस्सों में बता था, आदिल शाह, आदिल शाह और निजाम शाह का। तो जो आदिल शाह तो वो तो हमला कर ही रहा था, और निजाम शाह वाला हिस्सा किसका था, शाहजी राजे का था। तो जो निज आदिल शाह भी हमला कर रहा था, शाहजी राजे भी हमला कर, तो दोनों तरफ से कहीं ना कहीं शाहजी राजे जी फंस गए थे। एक तरफ कुआं तो एक तरफ खाई, इधर भी, इधर भी मरना है इधर भी मरना है, ऐसा हालत हो गया था। उनके जीवन में अस्थिरता आ गई, मीन्स कि वो पूरा परेशान हो गए, एकदम फंस गए थे हर चारों साइड से, वो एकदम बेचैन हो गए थे, पूरा कंडीशन सही नहीं थी। उन परिस्थिति में जीजाबाई गर्भवती, तब यह प्रश्न सामने आया कि ऐसे अराजकता की स्थिति तथा भाग दौड़ के उन्हें कहाँ रखें। मीन्स कि उसमें उस समय कुछ भी हो सकता था पुणे में, तो कहीं भी, भी हमला हो सकता था। तो इस बात से शाहजी राजे कहीं ना कहीं डर है, तो वो सोचे थे इनको कहीं सुरक्षित प्लेस पे मीन्स की जगह पे भेजा जाए, क्योंकि उस समय जो जीजाबाई थी गर्भवती, मतलब कि कहीं ना कहीं माँ बनने वाली थी। तो उस समय वो सोचे थे कि इनको कहाँ रखा जाए सेफली, साथ के अच्छे से रह सके। तब शाहजी राजे को शिवनेरी किला की याद आई, मीन्स कि शाहजी राजे को कहाँ किसकी याद आई, शिवनेरी किला की। उन्हें जीजाबाई को शिवनेरी में रखने का निश्चय किया। पुणे जिला के जुन्नर के पास शिवनेरी यह अभ्य किला है। उनके चारों ओर ऊंचे ऊंचे ढीले मजबूत दीवार और सुड़ दरवाजे थे। किला बहुत मजबूत था, मतलब कि जो किला था वो बहुत मजबूत था, बहुत सुरक्षित था। तो उन्होंने शाहजी राजे ने शिवाजी महाराज की माताजी जीजाबाई को वहीं रखने का निर्णय लिया। विजयराज उनके किलेदार थे, मीन्स कि वे भोसले के रिश्तेदार में से थे। मीन्स कि जो विजयराज थे वो बहुत भरोसेमंद आदमी और बहुत उनको मालूम था कि ये कहीं ना कहीं शाहजी मीन्स कि जीजाबाई की मदद कर सकते थे, उनको सुरक्षित रख सकते थे। तो उन्होंने उनको निगरानी में जीजाबाई को रखा।
उन्होंने जीजाबाई की रक्षा का दायित्व अपने ऊपर लिया। शाहजी राजे ने जीजाबाई को शिवनेरी में रखा। उसके पश्चात उन्होंने मुगलों का आक्रमण किया। मीन्स कि अब कहीं ना कहीं दोनों साइड से दोनों साइड से जो दोनों जब ये भारत हमारे दोनों साइड से लड़ने जब आ रहे थे तो उन्होंने कहीं ना कहीं पहले इनको क्या किया कि पुणे में जहाँ एक जगह रखा इनको, और ये क्या करने गए, लड़ने चले गए दोनों जहाँ से। और फिर वह सुदनी आया, इसकी खुशी का पल आया फागुन विद्युत सक संवत संवत पंद्रह सौ इक्यावन अर्थात अंग्रेजी वर्ष के अनुसार उन्नीस फरवरी उन्नीस फरवरी सोलह सोलह सौ तीस। मीन्स कि आज जो सोलह उन्नीस फरवरी को क्या हुआ, उनका जन्म हुआ। किसका? शिवाजी महाराज का। इसलिए हम उन्नीस फरवरी को क्या मनाते हैं, शिवाजी जयंती के नाम से प्रसिद्ध है। उस दिन हम शिवाजी की पूजा करते हैं। उन्नीस फरवरी को क्या हुआ, उनका जन्म हुआ। कहाँ? शिवनेरी के किला में। नक्के खारकर में सहनाई और नगाड़े बजे थे। मीन्स कि वो बहुत खुश खुशी का दिन था कि जीजाबाई क्या ने किसको जन्म दिया, शिवाजी महाराज को जन्म दिया था। तो उस समय क्या बज रहे थे, सहनाई नगाड़े बज रहे थे। ऐसे मंगलमय समय में जीजाबाई ने पुत्र रतन का जन्म दिया। पुत्र रतन मीन्स की लड़के को क्या दिया, जन्म दिया। पुत्र मीन्स लड़का। किले में लोग खुशी से झूम रहे उठे। बच्चे का नामकरण हुआ। शिवनेरी किले में जन्म लेने के कारण बालक का नाम शिवाजी रखा गया। शिवाजी जी का नाम शिवाजी क्यों रखा गया? क्योंकि उनका जन्म कहाँ हुआ, शिवनेरी किला। शिव के नाम पे आप देख सकते हैं कि शिवनेरी किला के नाम पे ये रखा गया, शिवाजी की शिवनेरी किला। तो अगर आपसे कोई भी पूछता है शिवाजी महाराज का जन्म कब हुआ, तो 19 फरवरी सोलह सोलह सौ तीस में। उनका नाम शिवाजी महाराज क्यों पड़ा? तो आप ये कह सकते हैं क्योंकि उनका नाम शिवनेरी किला में जन्म हुआ, इसलिए उनका नाम क्या पड़ा, शिवाजी। शिवाजी महाराज की माता जी का क्या नाम, जीजाबाई। तो इस तरह से ये छोटे मोटे क्वेश्चन है जिसके आंसर आपको याद होना चाहिए, तो आपको इस तरह से याद हुआ हो सकता है। तो तीन क्वेश्चन फिलहाल आप याद रखिए कि शिवाजी महाराज के मीन्स कि चार क्वेश्चन। सबसे पहले शिवाजी महाराज के पिता का नाम शाहजी राज, शिवाजी का मात, माता जी का नाम जीजाबाई। उनका जन्म कब हुआ, उन्नीस फरवरी सोलह सौ तीस में। और उनका नाम शिवाजी क्यों पड़ा, क्योंकि वो शिवनेरी किला में उनका क्या हुआ, जन्म हुआ। तो चलिए इसके साथ आगे बढ़ते हैं कि शिवाजी महाराज का बचपन। शिवाजी महाराज अब कहीं ना कहीं देख सकते हैं कि जब शाहजी राजे पे बहुत सारा दायित्व आ गया, उनको भाग भागम भाग लगा रहता था, लड़ाई के मामले में हर समय लड़ना पड़ता था, इसलिए शिवाजी का बचपन कहीं ना कहीं बहुत कठिनाई से बीता। तो भी उनकी माँ ने उनका अच्छे तरीके से, ये जीजाबाई उनकी माँ ने उनका अच्छे तरीके से पालन पोषण किया था।
अच्छे तरीके से पालन पोषण किया था। किसने? जीजाबाई ने। किसका? शिवाजी महाराज। चलिए देखते हैं कि आगे हम क्या सीख सकते हैं शिवाजी महाराज से। शिवाजी महाराज के जीवन के प्रथम छः वर्ष बड़ी भाग दौड़ में बीते। जब उनका जन्म हुआ उसके छः वर्ष क्या बीते? बड़ी भाग दौड़, जब तक वो छः साल के। इस दौड़ धूप में भी जीजाबाई ने शिवाजी महाराज को बहुत उत्तम शिक्षा दी। एक से बढ़कर एक ज्ञान शिवाजी महाराज को मिला। किसके द्वारा? जीजा। किसी ने कहा कि सबसे पहली गुरु किसी भी बच्चे की क्या होती है? उनकी माँ होती है। उसी प्रकार शिवाजी महाराज की सबसे पहली गुरु कौन? कौन? जीजाबाई। तो किसी भी बच्चे की माँ सबसे बड़ी गुरु होती है और सबसे पहली गुरु वही होती है, इसलिए इनकी गुरु कौन थी? जीजाबाई। एक बार और। तो शिवाजी महाराज का बहुत उत्तम शिक्षा दिया किसने? जीजाबाई ने। संध्या काल को वे दिया जलाती। संध्या काल मतलब संध्या मतलब शाम का समय और काल मतलब समय। तो जो शाम का समय होता है तो क्या जलाती है? दिया जलाती है। शिवाजी महाराज को पास बैठाकर उन्हें प्यार से सहलाती। मीन्स कि जब आपकी माँ से आपको अपने पास बुलाती है, गोदी में बैठाती है, आपके सर पे से हाथ हिला सहलाती है तो आपको अच्छा लगता है। उसी प्रकार शिवाजी महाराज की माँ ने भी उनको पास में बैठा और उनके सर पर प्यार से हाथ सहलाती। राम, कृष्ण, भीम, अभिमन्यु की कहानी सुनाती। राम जिससे हम सत्य की राह सीख सकते हैं, कृष्ण जिससे हम पराक्रम सीख सकते हैं, भीम जिससे हम शक्ति सीख सकते हैं, अभिमन्यु जिससे हम शौर्य सीख सकते हैं। ये कहानी सुनने के बाद कहीं ना कहीं हमें बहुत कुछ सीखने को मिलता है, हमें एक ताकत, हमें एक ऊर्जा मिलती है कि हम अपने दुश्मनों मीन्स कि हमारी जो हमारी जो फीलिंग, हमारे बुरे विचार है जो हमारे सामने आते हैं, हमारा डर, उनसे हम क्या कर सकते हैं, लड़ सकते हैं शक्तिपूर्वक। तो इनसे इनकी कहानी आप भी सुनिए, इनकी अगर बायोग्राफी आप कहीं ना कहीं रामायण देखते हैं, महाभारत देखते हो तो उसमें कृष्ण द्वारा बहुत कुछ कहा गया है, तो उसमें से आप बहुत कुछ क्या कर सकते हैं, सीख सकते हैं। संत ज्ञानेश्वर, संत नामदेव, संत एकनाथ अभंग कागर सुनाते। मीन्स कि आप संत कबीर के बारे में जान सकते हैं, संत नामदेव, संत ज्ञानेश्वर, ये सब कौन थे? ये सब अभंग गाने वाले, मीन्स कि अच्छी अच्छी बातें बताने वाले, एक से बढ़कर एक बातें बताने वाले थे। ये एक से बढ़कर एक बातें उनको बताया करते थे। और इनकी आप भी कहीं ना कहीं अगर इनके दोहे कहीं ना कहीं जो छोटी छोटी बातों में अपनी बड़ी बड़ी बातें बता देते, उनको हम दोहा कहते। आप भी कभी ना इनके ऐसा सर्च कीजिए गूगल पे जाके इनके दोहे, तो आपको एक से बढ़कर एक बातें पता चल सकती है। आप मोबाइल पे सर्च कीजिए, इनके दोहे के बारे में जानिए, तो बहुत अच्छी अच्छी दोहे आपको समझ में आएगी और ज़िंदगी में जीने की एक प्रेरणा मिलती है और आगे बढ़ने की भी प्रेरणा मिलती है कि किस तरीके से हम आगे बढ़ सकते हैं। हमारा जो लालच है वो हमें हमें खाता है कहीं ना कहीं। लालच कहीं ना कहीं देखा जाए तो एक गुस्सा जो होता है वो हमारे लिए अच्छा भी होता है और बुरा भी होता है, हमारे उपयोग के ऊपर है। आप अगर गुस्से में आके कुछ उल्टा कदम उठा लेते, गलत गलत कदम उठा लेते तो आपके लिए बुरा है, लेकिन उसी गुस्से का आप यूज करके आप अपने गोल को अचीव करते हो तो आपके लिए क्या है, फ़ायदेमंद है। तो इसी प्रकार हम जिस तरीके से लोगों, जिस प्रकार की बातें सुनते हैं उस राह पे चलते हैं, इसीलिए आप भी इनकी कविता इनके बारे में जानिए।
आप भी मोबाइल पे सर्च कीजिए शिवा कृष्ण, कृष्णा जी की बातें, महाभारत, रामायण, आपको मनोरंजन भी होगा, सीखने को भी बहुत कुछ मिलेगा। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। और संत और संत एकनाथ के अभंग गाकर सुनाती। शिवाजी महाराज को वीर पुरुष की कहानी अच्छी लगती। मीन्स की जो ताकत बहुत है, जो अच्छे अच्छे पराक्रम है, जैसे कृष्ण हो गए, राम हो गए, भीम हो गए, इन सब की कहानी क्या लगती है, अच्छी लगती है। आप भी कहानी सुनिए, आपको अगर सीखने को तो मिलेगा ही, साथ में मज़ा भी आएगा बहुत ज़्यादा। वे सोचते थे कि बड़े होकर वे भी उनकी भांति पराक्रम दिखाएंगे। के भांति क्या दिखाएंगे, पराक्रम दिखाएंगे। जीजाबाई उन्हें साधु संतों के चरित्र की कहानी भी सुनाती। जो साधु संत हुआ कर, पहले के जो साधु संत हुआ करते थे बहुत नेक दिल के हुआ करते, बहुत अच्छे हुआ करते थे। वो एक एक हफ्ता महीना महीना भर उपवास रखा करते थे, भूखे रहा करते थे और अपने आप को शुद्ध किया करते थे और वो घुमा करते थे। जितना वो घूमते थे वो उतना जानते थे। आप अगर नई नई जगह जाएंगे तो नई नई बातें जानने को मिलती है। एक इंसान अगर कंफर्टेबल ज़िंदगी भर रहा है, इसके आरामदायक ज़िंदगी में रहता है तो नहीं काम चलता। एक अनकंफर्टेबल भी लोगों को होना पड़ता है, मीन्स कि दुनिया से बाहर निकलना पड़ता है और दुनिया को क्या करना पड़ता है, फील करना पड़ता है, देखना पड़ता है। तो हमें बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। आपको मालूम भी नहीं कि दुनिया में बहुत कुछ है। आप ज़िंदगी में कभी दुनिया पूरी नहीं घूम सकते, इतनी बड़ी दुनिया है। आप ये दुनिया पूरी गोल है, आप अगर इतना घूमना पड़ेगा, ऐसे घूमे घूमे घूमे, खूब बड़ी बड़ी नदी दिखेगी, खूब बड़े बड़े जंगल दिखेंगे, एक से बढ़कर एक रहस्य दिखेंगे, एक से बढ़कर एक क्या दिखेंगे, रहस्य दिखेंगे। आपको राम सेतु नदी देखने को मिलेगी जो श्रीलंका और अपने इंडिया को जोड़ता है। ऐसे बहुत सारे अद्भुत रहस्य देखने को मिलेंगे, इसलिए आप भी घूमिए अगर घूमने को मौका मिलता है तो। वे सोचते कि बड़े होकर वे भी उनके बातें पराक्रमी। जीजाबाई उन्हें साधु संतों के चरित्र की कहानी सुनाती। फलस्वरूप उन उनमें साधु संतों की श्रद्धा भाव उत्पन्न हुआ। मीन्स कि जब उनको कहानी सुनाया करती साधु संतों की, तो उनके मन में भी साधु संतों के लिए एक अच्छी भावना उत्पन्न होता। उनके लिए वो सेवा करने, उनके लिए साधु संतों के लिए वो सेवा करने का मन में एक भाव जगाते। गरीब मावलों के बच्चों, मीन्स की जो गरीब मावलों मीन्स की एक प्रजाति से रिलेटेड है, क्यों मावलों का नाम दिया गया है। गरीब मावलों के बच्चों शिवाजी महाराज के साथ खेलते खेलने के लिए आते थे। कभी कभी शिवाजी महाराज भी उनकी झोपड़ी में झोपड़ी में सॉरी झोपड़ी में जाते, उनकी प्याज और रोटी बड़े चावल से चाव से खाते। मीन्स कि आप इधर देख सकते हैं शिवाजी भाव में कितना दया का भाव था, क्योंकि वो कहीं ना कहीं महान लोगों की कहानियाँ सुना करते थे, इसलिए उनके मन में आज उतनी दया भाव है। वो उन गरीब लोगों के साथ, उनके ये नहीं कि उनके पास खाने के लिए अच्छा अच्छा नहीं, उनके पास बहुत अच्छा अच्छा खाने को था, फिर भी कहीं ना कहीं उनके साथ बैठ के, मालों के बच्चों के साथ बैठ के अच्छी अच्छी कहानियाँ सुनाते और उनको बहुत कुछ सिखाते और उनके साथ खाना भी खाते। वो कभी किसी में भेदभाव नहीं करते। इसलिए।
मैं आपको पहले ही कहा था हमारे पहले लेसन में जब मैंने पढ़ा है कि शिवाजी महाराज किसी में भेदभाव नहीं करते, सबको एक समान देखते थे। हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई सब आपस में भाई भाई, यही नारा लेके उन्होंने आगे तक बढ़ते रहे और लोगों को यही राह पे लेके चलते गए। वो थे हमारे शिवाजी महाराज। उनके उनके साथ मज़ेदार खेल खेलते। मावले के बच्चों के मनों में जंगल के पक्षी थे। मीन्स कि जो जो मावले थे उनको इसमें किस तरीके से दोहराया गया है, वो जंगल के कैसे थे, पक्षी थे। वे तोते कोयल शेर की हूबहू बोली बोलते थे। मिट्टी मिट्टी के हाथी घोड़े बनाते, किले बनाकर आदि के उनके प्रिय खेल थे। लुक्का छुपी खेल खेलना, गेंद लट्टू चलाना, ये खेल तो सदैव खेलते थे। मीन्स कि आप भी कहीं ना कहीं ये सब खेल खेला होगा, लट्टू घुमाना, भौरा जिसको हम भौरा बोलते हैं, गोट्टी बोलते हैं, कंचा बोलते हैं, सब वो सब उस समय वो क्या करते थे, खेला करते थे। उनके साथ शिवाजी महाराज भी ये खेल खेलते थे। अलग बच्चे जो थी शिवाजी महाराज को बहुत प्रिय माना जाना करते थे, वो शिवाजी महाराज को बहुत माना करते थे। इसी के साथ यह हमारा पार्ट वन का जो कि है ख़त्म होता है। आगे का हम जो भी है वो आगे नए वीडियो में जानेंगे और अगले वीडियो में हम ये पूरा लेसन ख़त्म कर देंगे। उसको आप भी जरूर देखिएगा। उसके बाद हम जितने भी क्वेश्चन आंसर है सबको सॉल्व करेंगे लाइन बाय लाइन। तो आने वाला हमारा वीडियो जो है वो आप ज़रूर देखिएगा और ये वीडियो देखने के बाद वो देखने के बाद आपको ज़रूर समझ में आएगा। ये आपको इतना आज के लिए ख़त्म करते हैं, यहीं के साथ हमारा क्या वीडियो का होता है अंत।